explore India with Vikas में आपका स्वागत है। आज हम गोवा ट्रिप के बारे में बात करते हैं। गोवा देश का एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। गोवा में देश ही नहीं, दुनिया भर के टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं। यदि आप गोवा घूमने की योजना बना रहे हैं तो गोवा कैसे पहुँचे, ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है। गौरतलब है कि देश के सभी बड़े शहरों से गोवा तक सीधी रेल सेवा, बस सेवा तथा हवाई सेवा उपलब्ध है। यदि आपके पास समय की कमी है तथा बजट संबंधित कोई दिक्कत नहीं है तो आप फ़्लाइट से गोवा जाइए। यदि आप एक से दो महीने पहले गोवा जाने की इकोनॉमी फ़्लाइट बुक कर लेते हैं तो फ़्लाइट का किराया प्रति व्यक्ति 2000 से 3000 रुपये के बीच ही पड़ेगा तथा आप अपने गृह नगर से फ़्लाइट से केवल एक से दो घंटे में गोवा पहुँच जाएँगे। यदि आप ट्रेन से गोवा आते हैं तो ट्रेन का किराया तो बहुत कम लगेगा, परंतु गोवा तक पहुँचने में समय एक से दो दिन लग जाएँगे। बस से भी गोवा पहुँचने में काफ़ी समय लगेगा, इसलिए हमारा आपको सुझाव है कि आप फ़्लाइट से ही गोवा जाइए। गोवा पहुँचने के बाद आप एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन अथवा बस स्टैंड से अपनी ऑनलाइन बुक होटल तक टैक्सी से जाएँ। गोवा में आप होटल ऐसी बुक कीजिएगा जो बीच के पास हो। अपनी होटल में चेक इन करने के उपरांत आप अपनी होटल में चाय नाश्ता करें तथा उसके बाद अपनी होटल के पास जो भी बीच हो वहाँ घूमने निकल जाएँ। आप समुद्र के पानी में खूब एंजॉय करें। डिनर भी आप बीच पर जो सैकड़ों रेस्टोरेंट्स होते हैं वहाँ ही करें। डिनर करने के उपरांत आप अपने होटल में आकर रेस्ट करें। इस प्रकार खूबसूरत गोवा में आपका पहला दिन समाप्त होता है। अगले दिन आप अपने होटल में सुबह का ब्रेकफास्ट करें तथा गोवा घूमने के लिए आप होटल से बाहर निकल जाएँ। होटल के बाहर ही आपको किराए पर स्कूटर, बाइक तथा कार देने वाले ट्रेवल एजेंट मिल जाएँगे। आप वहाँ से अपनी मनपसंद गाड़ी किराए पर ले सकते हैं। स्कूटर का एक दिन का किराया केवल दो सौ पचास रुपये होता है। बाइक का किराया साढ़े तीन सौ रुपये तथा कार का किराया आठ सौ से एक हज़ार रुपये के लगभग होता है। ये वाहन किराए पर लेने के लिए आपको अपने आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस की फ़ोटोकॉपी ट्रेवल एजेंट को देनी होती है। एक बात और ध्यान रखें कि आप जो भी गाड़ी किराए पर लेते हैं उसका फ़ोटो अपने मोबाइल में खींच लें तथा उस वाहन का आरटीओ रजिस्ट्रेशन नंबर भी नोट कर लें। इसका कारण यह है कि गोवा में आप जहां भी अपना वाहन पार्क करेंगे वहां आपके वाहन जैसे ही सैकड़ों वाहन पार्क होंगे। यदि आप अपनी गाड़ी का नंबर याद रख लेंगे तो आपको अपनी गाड़ी खोजने में ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। वाहन किराए पर लेने के बाद आप सबसे पहले अपने वाहन में पेट्रोल डलवाएं, क्योंकि जब आप गाड़ी किराए पर लेते हैं तो गाड़ी किराए पर देने वाले गाड़ी में लगभग आधा लीटर पेट्रोल ही देते हैं। गोवा में पेट्रोल पंप बहुत दूर होते हैं, इसलिए गोवा में हर आधे किलोमीटर पर सड़क के किनारे बॉटल्स में पेट्रोल बिकता हुआ मिल जाएगा। आप पेट्रोल पंप की जगह इनसे ही पेट्रोल ले लें। हालांकि यह पेट्रोल आपको पाँच से दस रुपये ज़्यादा महंगा पड़ेगा, परंतु आप 10 से 12 किलोमीटर दूर स्थित पेट्रोल पंप पर जाने से बच जाएंगे।
गाड़ी किराए पर लेने के बाद आप गोवा का सबसे प्रसिद्ध कलिंगट अथवा बागा बीच देखने जाएँ। इस बीच पर आप dolphin ride, parasailing, banana boat ride, water scooter आदि वाटर एक्टिविटीज़ को अपने परिवार के साथ एंजॉय कीजिए। यह सारी वाटर एक्टिविटीज़ आप यदि एक साथ बुक करते हैं तो आप बहुत कम पैसे में यह सारी एक्टिविटीज़ एंजॉय कर पाएँगे। इन सारी वाटर एक्टिविटीज़ में आपको तीन से चार घंटे का समय लगेगा। यह एक्टिविटी करने के बाद आप बीच पर ही किसी रेस्टोरेंट में लंच कर लें। इसके बाद आप अगोड़ा फोर्ट, चापोरा फोर्ट तथा सिंक्वेरियम फोर्ट देखने जाएँ। इन फोर्ट्स को देखने में आपको तीन से चार घंटे का समय लगेगा। गोवा के फोर्ट्स देखने के बाद आप अपने होटल में या किसी अन्य रेस्टोरेंट में डिनर करें तथा अपने होटल में आकर रेस्ट करें। तीसरे दिन आप सुबह का ब्रेकफास्ट अपने होटल में जल्दी से कर लें तथा सीधे कलिंगड बीच पर स्थित कलिंगड रेसिडेंसी होटल पर आठ बजे तक पहुँच जाएँ। इसी होटल के रिसेप्शन से आप south Goa bus trip book कर लें। इस ट्रिप का किराया एसी बस से केवल साढ़े तीन सौ रुपये है। बस आपको इसी होटल से साढ़े आठ बजे पिक करेगी तथा आपको साउथ गोवा के महत्वपूर्ण टूरिस्ट स्पॉट्स दिखाकर रात को साढ़े आठ बजे इसी होटल पर छोड़ देगी। आप यह ट्रिप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं। गोवा टूरिज्म डिपार्टमेंट की यह बस आपको ओल्ड गोवा के चर्च जैसे Basilica of Bom Jesus, Saint Cathedral Church, Shri Mangesh temple, Shri Shanta Durga temple, Big Foot Portuguese house तथा साउथ गोवा के बीच का अच्छे से भ्रमण कराएगी। गोवा टूरिज्म की होटल फार्मागुड़ी रेसिडेंस में यह बस लंच के लिए भी रुकती है। लंच आपको अपने पैसे से करना होता है। लंच टूर पैकेज में शामिल नहीं होता है। फार्मागुड़ी रेसिडेंसी का भोजन बहुत ही टेस्टी तथा रीजनेबल होता है। गोवा टूरिज्म की यह बस आपको घूमने के लिए भी काफ़ी समय देती है, जिससे आप आराम से इन टूरिस्ट प्लेसेस को अच्छे से explore कर पाएंगे। यह बस आपको कलिंगड़ रेसिडेंसी में रात को साढ़े आठ बजे छोड़ देगी, जहां से आप अपने स्कूटर से या टैक्सी से अपनी होटल आराम से पाँच से दस मिनट में पहुंच जाएंगे। इसके बाद आप डिनर करके अपनी होटल में रेस्ट करें। इस प्रकार गोवा में आपका तीसरा दिन समाप्त होता है। चौथे दिन आप सुबह का ब्रेकफास्ट करें तथा दूध सागर वाटरफॉल देखने के लिए अपनी स्कूटर से या अपनी कार से निकल जाएं। यह वही झरना है जिसे चेन्नई एक्सप्रेस मूवी में दिखाया गया था। यह वाटरफॉल सड़क मार्ग से पणजी से 60 किलोमीटर दूर स्थित है। दूध सागर वाटरफॉल से लगभग 15 किलोमीटर पहले ही आपको अपनी गाड़ी पार्क करनी होती है तथा आगे की यात्रा वहां पर वन विभाग द्वारा स्वीकृत एवं अधिकृत जीप से ही करनी होगी। इस जीप का किराया चार सौ रुपये प्रति व्यक्ति होता है तथा फॉरेस्ट एंट्री फीस तथा लाइफ जैकेट फीस पचास पचास रुपये अलग से देनी होती है। इस प्रकार पाँच सौ रुपये प्रति व्यक्ति खर्च इस वाटरफॉल को देखने में आता है।
इस वाटरफॉल को देखने के लिए आपको जीप जिस जगह छोड़ देगी, वहाँ से आपको पैदल भी बहुत चलना पड़ेगा। यदि आपके साथ छोटे बच्चे तथा बुज़ुर्ग लोग हैं तो आप इस वाटरफॉल को देखने मत जाइएगा, क्योंकि इस वाटरफॉल तक पहुँचने का रास्ता फिसलन भरा तथा ऊबड़ खाबड़ है। जिस जीप से आप दूध सागर वाटरफॉल देखने जाते हैं, उसका ड्राइवर आपको केवल डेढ़ घंटे का ही समय इस झरने को देखने के लिए देता है तथा केवल डेढ़ घंटे में ही आपको वापस अपनी जीप तक लौटकर आना पड़ता है तथा वह जीप वापस आपको आपकी गाड़ी जहाँ पार्क है, वहाँ छोड़ देती है। इसलिए आप इस झरने को ठीक तरह से explore नहीं कर पाते हैं। इस वाटरफॉल के पास खाने पीने की भी कोई अच्छी रेस्टोरेंट नहीं है, इसलिए आप अपने साथ कुछ खाने पीने का सामान ज़रूर ले जाइएगा। यह वाटरफॉल पूरे साल भर बहता रहता है, परंतु वर्षा ऋतु में इस झरने तक जाना बहुत खतरनाक माना जाता है। यदि आप वर्षा ऋतु में गोवा जा रहे हैं तो भूल कर भी इस झरने को देखने मत जाइएगा। गौरतलब है कि पहले ट्रेन द्वारा भी इस झरने को देखा जा सकता था, परंतु कोंकण रेलवे ने झरने वाले स्थान पर ट्रेन को रोकने की मनाही कर दी है, तो आप इस वाटरफॉल को अब ट्रेन द्वारा नहीं देख सकते हैं। हमारी आपको सलाह है कि यदि आपके पास पूरा एक दिन हो तथा आप पूरी तरह फिट हो तो ही इस झरने को देखने जाइएगा। इस वाटरफॉल को देखने के बाद आप वापस अपनी होटल में आकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। पांचवें दिन आप अपने होटल में सुबह का नाश्ता करें तथा कलिंगड बीच अथवा बागा बीच पर आ जाएँ। यहाँ से आप dolphin boat ride trip book करें। डॉल्फिन बोट राइड ट्रिप का प्रति व्यक्ति किराया तीन सौ रुपये होता है। आप बार्गेन करके किराया कम भी करा सकते हैं। डॉल्फिन बोट राइड सामान्यतः सुबह के समय ही चलती हैं। डॉल्फिन बोट राइड ट्रिप में आपको समुद्र में काफ़ी दूर तक ले जाकर डॉल्फिन दिखाई जाती हैं। डॉल्फिन बोट राइड ट्रिप में आप सैकड़ों डॉल्फिन को बहुत पास से अटखेलिया करते हुए देख सकते हैं। इस डॉल्फिन बोट राइड ट्रिप में आपको लगभग दो घंटे का समय लगेगा। डॉल्फिन बोट राइड करने के बाद आप बीच पर फोटो क्लिक करा सकते हैं। बीच पर बहुत सारे प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स होते हैं जो कि आपके बहुत सुंदर फोटो क्लिक करेंगे। इसके बाद आप वहीं किसी अच्छे से रेस्टोरेंट पर लंच करें तथा उसके बाद आप अपने परिवार के साथ बीच शेक्स पर आराम करें। गौरतलब है कि बीच शेक्स एक प्रकार की आराम करने की कुर्सियाँ होती हैं जो कि बीच की रेत पर लगी होती हैं तथा इनके ऊपर बड़े-बड़े रंगीन छाते लगे होते हैं। इन बीच शेक्स कुर्सियों का किराया सौ रुपये प्रति घंटे होता है। इसके बाद आप अपनी गाड़ी से सांता मोनिका जेटी नामक स्थान पर जाएं। यह पणजी के पास है। इस जगह से गोवा की मांडवी नदी में जो क्रूज चलते हैं उनमें बैठा जा सकता है। आप इवनिंग क्रूज अथवा सनसेट क्रूज बुक करें। इसका किराया दो सौ रुपये प्रति व्यक्ति होता है। यह क्रूज आपको लगभग एक घंटे तक नदी में घुमाते हैं। इस दौरान क्रूज पर गोवा के कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं। यदि आपका मन गोवा के कैसीनो को देखने का हो तो आप इसी जगह से गोवा के कैसीनो में भी जा सकते हैं। कसिनो की एंट्री फीस तीन हज़ार रुपये से छः हज़ार रुपये के बीच होती है।
इसमें रात का डिनर भी शामिल होता है तथा कैसीनो में खेलने के लिए कुछ चिप्स भी फ्री में मिलती हैं। परंतु आप यह ध्यान रखें कि कैसीनो में आप 18 वर्ष से कम उम्र के अपने बच्चों को नहीं ले जा सकते हैं। क्रूज तथा कैसीनो में एंजॉय करने के बाद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें। इस प्रकार आपका गोवा में पांचवा दिन समाप्त होता है। छठे दिन आप सुबह अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें तथा अपनी किराए से ली गई गाड़ी वापस कर दें। इसके बाद आप होटल से चेकआउट करें तथा टैक्सी के द्वारा एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन अथवा बस स्टैंड पहुँच जाएँ। इसके बाद आप अपने गृह नगर की ओर प्रस्थान करें। इस प्रकार आपकी खूबसूरत गोवा ट्रिप खूबसूरत यादों के साथ समाप्त होती है। अब हम इस छः दिन की गोवा ट्रिप के अधिकतम खर्च की बात करते हैं। चार लोगों का आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया सोलह हज़ार रुपये, चार लोगों का छः दिन का टैक्सी या स्कूटर का कुल किराया छः हज़ार रुपये, चार लोगों का छः दिन का होटल का किराया छः हज़ार रुपये, चार लोगों का छः दिन का भोजन का खर्च दस हज़ार रुपये, चार लोगों का छः दिन का एक्टिविटी का कुल खर्च आठ हज़ार रुपये, चार लोगों का गोवा में छः दिन का अधिकतम कुल खर्च छियालीस हज़ार रुपये। इसे हम चार से डिवाइड करते हैं तो प्रति व्यक्ति अधिकतम कुल खर्च ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये आएगा। इस प्रकार आप केवल ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये में शानदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए गोवा घूम सकते हैं। यदि आप फ्लाइट की जगह ट्रेन या बस से गोवा आते हैं तो यात्रा खर्च सोलह हज़ार रुपये से घटकर केवल छः हज़ार रुपये ही आएगा तथा चार लोगों की इस गोवा यात्रा का कुल खर्च छत्तीस हज़ार रुपये ही आएगा। इस प्रकार प्रति व्यक्ति खर्च भी ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये से घटकर केवल नौ हज़ार रुपये ही आएगा। तो अब इंतज़ार मत कीजिए, जल्दी ही गोवा घूमने का प्लान बनाइए। यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो प्लीज़ हमारे channel explore India with Vikas को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.